हेलो फ्रेंड गूड मॉर्निंग कैसे हैं आप लोग और कल का जो हम पढ़ायत क्रेंट फेयर उसका पीडियाप आज नीचे डिस्क्रेप्शन में डाल दिये हैं और यह वाला पीडियाप हम आपको कर्ड डाल देंगे चलिए शुरू करते हैं तो नेशनल क्राइम यौरो दवारा भारत के किस राज में मानोत तसकरी के सबसे ज्यादा दरज हुआ यह हुआ है जार खंड में यह हुआ कहां हुआ है तो जार खंड में देखिए आप लोग का हम परडे बनियां बनियां कोश्चन देंगे हम यह सारा कोश्चन पेपर दवारा हम बनाते हैं अपने इस बनाते हैं तो हमका लेट होता है आपको परडे सुबा हम आठ बजे प्रवाइट करेंगे और रात में हम एक जार खंड वन वन रिपोर्ट का एक मतलब विडियो बनाएंगे जो रात के नो बजे प्रवाइट करेंगे उसको चलिए दूसरा सबाँ जार खंड क महदपुन करेंड़ पर आपको मतलब पढ़ाएंगे तो चलिए दूसरा को कौशण में चलो होते हैं तो केंद्र सरकार ने जार खंड राज का पहला हं फाइड प्रोड़क्ट चलाने के लिए कितना लाघ रुपिया दे रही हैं बताए 87, 81, 89, 82 बताइए तो ये है 82 कितना 82 आते हैं अब किसरा सवाल में जहारखन राज का पहला अभी पढ़ें वहाँ अब 82 अब उसी समन्द सवाल है जहारखन राज का पहला पाइलेट प्रोडक्ट किस जिल्ला में चलाया जा रहा है तो ये है आपका गुमला में गुमला में है ने 82 लाख दिया है के अब सवाल का आते हैं तीसरा सवाल में भारत के पच्छिम बंगाल राज नयक और जन सुरच्छा के में केमा रेंक पे है ओ ठा लिखा लिखा ले हैं स्वरी है है होगा भारत के पच्छिम बंगाल राज नयक और जन सुरच्छा में केमा रेंक पे है 2020 में बताएं तो पच्छिम बंगाल है आपका सॉलवा नम्मर पे किकना नम्मर पे है सॉलवा नम्मर पे यह 2020 का रिपोर्ट है यह हाँ होगा बिहार राज क्योंकि एक जारगन का प्रोसी राज है तो इसे कान मतलब इसके बारे हम मतलब दे दिये हैं क्योंकि पूछ सकता है तो भारत में बिहार राज का नाइक और जन्द सुरच्छा में केमा अस्थान है 2020 में था लिखा हुआ है कर गलती हो गया तो केमा अस्थान है बताईए तो ये है 17 तो 16 किसका था तो पच्छी मंगाल के था और 17 किसका है बिहार के है है ने अब आते हम लोग जहारखन का भारत में जहारखन राज का नैक और जन्द सुरच्छा में केमा अस्थान केमा रेंख है था लिखावा गलती बताईए जहारखन के है आप लोग बताईए इसके हम करेंड़ फर पहले भी डाले हैं बताईए तो ये है तेरहा नमर केमा नमर तो तेरहा नमर स्वल्ला किसका था तो पच्छी मंगाल के 17 किसका था तो आपका बिहार के था ते प्रोसी राज है जहारखन के इसका पूछ सकता है चलिए दूसरा सवाल में नेक्स्ट सवाल में आते हैं जहारखन का सवयच सवयच चरुच्छन 2020 की रेंकिंग में गिरिए डी के केमा स्थान है बताईए तो ये है 46 वाले केमा है तो 46 है भारत के स्वाइच चर्वेच्छन 2020 की रैंकिंग में जमसेदपूर का केमास्थान है बताइए यह पुरा हाइलेटर कोश्चन है बताइए दो तीन पाँच एक कोई भी ऑप्शन बताइए तो यह है एक कॉमेंट कीजिए है भारत के स्वाइच चर्वेच्छन 2020 की रैंकिंग में रांची के केमास्थान है भारत के स्वाइच चर्वेच्छन 2020 की रैंकिंग में रांची के केमास्थान है आधे बताई है से तरी टूर्य थी ए थरिस्टरी थाटी पर थे प्रीप है त्सकंप 550 करें आते हैं धार्खन के हाल हूं में किस जिल्ला में पांस समदें का आजयोजित किया किया बताई दुम का गुमला लाते हार देव घर कहां किया गया बताई तो ये किया गया आपका दुम का मेहन जहारखन की विधान सबाग जो अध्यस बने हैं रविंदर नाथ महता कहां से सुनाव जीते थे तो बताई आप लोग से सुनना चाहते है बरकठा निरसा बेरमो नाला इसे ञीते थे तो नाला से जीते थे तो थैंक यू फ्रेंड मेरा चैनल देखने के लिए हम पर्ड आपको करेंट लब हम नीचे पीडियाब का लिंक भी दे देंगे हैं तो थैंक यू एक वर हम इस पीट में इसको पूरा रिभाइज करवा देते हैं है तो रिभाइज कराने लिए ज्ञारकन के विदाहन सभा का धियाच रविंद्र नाथ मेहता कहां से चुनाव लड़े थे तो नाला से ल सब्सक्राइब करेंद्र नाइक और जन्सुदच्छा में केमा रेंक है जारकन का है भात में बिहार राज का नायक और जन्सुदच्छा में केमा रिंक है तो ये है आपका स्वनुदच सफ़्चार का पहला पाईलेट पॉरडक्ट की चिल्ला में चलाया जा रहा है के गुमला केंद्र सरकार ने जार्खन राज को पाइलेट पॉर्डेक्ट लगाने के लिए कितना लाग रुपया दी है 32 नेशनल क्राइम रिपोर्ट बेवरो दोबारा भारत के किस राज में मानों तस्गरी के सबसे जाइदा दर्ज हुआ है तो यह हुआ है आपका जार्खन में थैंक यू फ्रेंड आज साम को हम मतलब वन रिपोर्ट का एक मतलब विडियो बनाने वाले हैं जिसमें आपको टोटल दिया रहेगा कि पहले कितना था जंगल और उसके बारे में जो भी 2017 2019 2019 2020 में जो रिपोर्ट निकाला है उसके बारे में मतलब हम बताने वाले हैं तो थैंक यू सक्राइब किजिए शेयर किजिए और इसका पीटियाफ हम कल आपको प्रवाइड करेंगे